सच शीर का दोस्तों दोस्तों आज मैं आपके साथ शीर करूंगा ताल रूपक में तीक लगी जो के क्लासिकल टच में है जब भी कोई किसी भी काहिन बादन जा इसी इंस्ट्रूमेंट के साथ या गदल के साथ संगत करता है ताल रूपक में तो इस लगी का प्रयोग बहुत बार मैंने मुता सुना है इसलिए मैंने सोचा कि मैं आपके साथ यह लगी शीर करूंगा तो आईए पहले सुनते हैं कि लगी क्या है तो इसके बाद आपको इसकी डिटेल बताओं अबाद बताओं झाल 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 तो दोस्तों यह थी वो लगी आई जानते हैं इसके बोल के हैं यह स्टार्ट होगी उल्टी तेट से पूरे हाथ से बजा सकते हैं घाल झाल झाल तो पूरे हाथ से जो ती बोल है वो भी गे नाम डगे की यो लेफ्ट हैंड की यो फर्स्ट फिंगर है उससे बजाएंगा तिन था उसे जो त्दान की यो कि यो यो फिर व रही है वो है वह है वह हैंड से जो फेखिसि की यो फिरेबदर है बंदर हैत्त तो एक बार फिर मैं थोड़ी सी बजाओंगा आप साथ के बजा कर देख साथ ते हंदीरे से तो एक बार वाफिए भी, एक बार फिर खिल अ तो इसका एक मैंने अगला पार्ट बजाया था जो इससे हाफ है वो है तो जो इसकी तिहाई है तो इसकी तावान का इसकी तो इसकी तो इसकी तथा खाती कि नागादी दाधा जाग को जेगे देग देग दाई इदादी आदा तो दोस्तों जे लगी आप निकालिए इसका रियाज कीजिए इसका जितना हूद न दीरे रियाज करिए उसके बाद ही ये क्लियर बजाएगी और स्पीड में बजाएगी तो जब आप क्लियर बजाएगे तब स्पीड अपने आप बनेगी इसलिए इसका दीरे रियाज करना चाहिए इसकी क्लियर पर दियान देना चाहिए ना कि इसके स्पीड पर दियान देना चाहिए तो ही ये अच्छी बजाएगी कोई भी लगी तब ही इच्छी बजाएगी जब उसकी आप clarity पर दियान देंगें ना कि speed पर इसका र्याज इजीर त्यार कीजिए और मज़ाएं